साथियों, मकर लग्न की इस जन्म पत्रिका में जब जब शुक्र जो कि पंचमेश है उनकी दशा आएगी तो वो इस जातक या जातिका को संतान का आशीर्वाद तो देगी, परंतु यदि शुक्रदेव लग्न में विराजमान हो जाते हैं तो ऐसी होने वाली संतान नेतृत्वकर्ता होती है, लीडरशिप के गुण उसमें जबरदस्त होते हैं। यदि पंचम भाव में शुक्रदेव विराजमान हो जाएं तो ऐसा व्यक्ति अपने परिवार की कई कई पीढ़ियों की गरीबी को दूर करने वाला होता है। और साथ ही यदि शुक्रदेव नवम भाव में विराजमान हो जाएं तो ऐसा जातक प्रथम संतान की प्राप्ति के पश्चात वो सारी खुशियां प्राप्त करता है जिसकी उसने कल्पना की थी, जिसके उसने कभी सपने देखे थे। तो मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। साथियों, इन दिनों चर्चा हम कर रहे हैं कि कब संतान होने की संभावना सबसे अधिक होती है, और जब एक बार संतान हो जाए तो मन में यह प्रश्न हमारे स्वाभाविक होता है कि ये जो संतति हमारे उत्पन्न हुई है ये क्या हमारे लिए सौभाग्य लेकर के आई है या फिर ये हमारे लिए दुर्भाग्य लेकर के आई है। देखिए, दोनों प्रकार की संतान हम अपने आसपास देखते ही हैं। कोई नालायक होती है तो कोई माता-पिता का आदर करने वाली, सम्मान करने वाली होती है। कोई घर में संतति आते ही धन की, सौभाग्य की वर्षा होती है और इसके उलट कई बार दरिद्रता का रास्ता खुल जाता है। तो आइए आज हम चर्चा करने वाले हैं मकर लग्न के बारे में। ये जो आप जन्म पत्रिका देख पा रहे हैं ये मकर लग्न की है। जो नवीन दर्शक हैं, थोड़ा कम जानते हैं, उनके लिए हम बतलाते चलें कि यहां से आप देख रहे हैं कि ये लग्न भाव होता है और यहां से ही कुंडली की शुरुआत मानी जाती है। यहां आप देख रहे हैं कि 10 नंबर का अंक लिखा हुआ है और 10 नंबर जो है वो ज्योतिष शास्त्र में मकर राशि होती है। तो यहां पर 10 नंबर की राशि होने के कारण मकर लग्न की यह जन्म पत्रिका हो गई। साथियों, यदि अभी तक आपने अपने लग्न से संबंधित एपिसोड नहीं देखा है और आपके भी यदि यही दोनों प्रश्न है कि कब कैसी संतान आपके होने वाली है, तो यहां आई बटन में हम आपको उसका लिंक प्रोवाइड करा रहे हैं, जाकर के जरूर अपने लग्न से संबंधित आप एपिसोड देखिए।
यहां पर दो बातें मैं क्लियर करता चलूं कि वैसे तो जो संतति का प्रश्न है उसके लिए हमें पति और पत्नी दोनों की जन्म पत्रिका देखनी होती है, और दूसरी बात कि इस श्रृंखला में पर्टिकुलर हम प्रथम संतति की बात कर रहे हैं, क्योंकि प्रथम संतति के समय ही सबसे प्रबल यह प्रश्न होता है। जब तक कोई संतान नहीं होती तब तक santan kab hogi, santan kab hogi, इसकी रट सभी लोग लगाते हैं परिवार वाले, और उसके बाद में इतना ज्यादा हालांकि ये प्रश्न बना रहता परंतु इसकी जो गंभीरता है वो इतनी नहीं रहती। तो साथियों शुरुआत करते हैं कि मकर लग्न की जन्म पत्रिका में कब संतान की संभावना होती है या कब संतान होती ही है। तो गौर से आप सुनिएगा, यहां पर तीन संभावनाओं की हम चर्चा करने जा रहे हैं, क्योंकि इस भाव से ये पंचम भाव है। पंचम क्यों है? एक, दो, तीन, चार और पांच, ऐसे इस प्रकार से इसको गिना जाता है। यहां पर दो नंबर अर्थात वृषभ राशि है और वृषभ राशि के लॉर्ड होते हैं शुक्रदेव। तो इस जन्म पत्रिका में संतान प्रदान करने के लिए जिम्मेदार है शुक्रदेव। तो सबसे पहला बिंदु यहां पर क्लियर हो गया कि जब भी इस जातक को शुक्र की दशा अंतर्दशा, जी हां, शुक्र की दशा या अंतरा हम उसको कहते हैं, जब भी इसको आएगी इस जातक या जातिका को, तो प्रबलतम संभावना है इनके संतति प्राप्त होने की। दूसरी बात, इस भाव पर आप दृष्टिपात करें, क्या यहां पर कोई ग्रह विराजमान है? वो सूर्य हो सकते हैं, चंद्र हो सकते हैं, राहु, केतु, मंगल, बुध, कोई भी हो सकते हैं। जो कोई भी ग्रह इस भाव में बैठा हुआ है, स्थापित है, विराजमान है, उस ग्रह की दशा अंतर्दशा में इनको संतति अवश्य ही प्राप्त होती है। तो दूसरा बिंदु हो गया कि पंचम भाव मतलब फिफ्थ हाउस यहां पर मैंने लिखा है, तो पंचम भाव में स्थित ग्रह की दशा या अंतरा। अब तीसरा बिंदु, उसके लिए आपको हो सकता है कि किसी ज्योतिषी की सलाह लेनी पड़े। इस पंचम भाव पर यदि कोई ग्रह दृष्टिपात कर रहा है, दृष्टिपात कई प्रकार के होते हैं, हर ग्रह की अपनी अलग-अलग दृष्टि होती है। एक उदाहरण से हम समझ लेते हैं कि मान लीजिए यहां पर शनिदेव विराजमान है एकादश भाव में, तो वो अपनी सप्तम दृष्टि से पंचम भाव को देख रहे हैं, तो वो भी यहां पर कारक बनेंगे। जिस जिस ग्रह की पंचम भाव पर यदि दृष्टि पड़ रही है तो उस ग्रह की दशा अंतर्दशा में इस जातक या जातिका को संतति अवश्य ही प्राप्त होती है। तो तीसरा बिंदु हो गया पंचम भाव पर दृष्टिपात करने वाले ग्रह की।
दृष्टिपात वाले ग्रह की दशा या अंतर्दशा। ठीक है, तो ये तीन बिंदु हो गए। तो मुझे लगता है कि ये कब वाला जो प्रश्न है ये हमारा सॉर्ट आउट हो चुका है। अब चलते हैं कि कैसी होगी संतान, क्योंकि संतान जब हो जाती है और थोड़ी बड़ी हो जाती है, कई बार वो परेशानी का सबब बनती है, तो कई बार हमें सम्मान, सुख और सौभाग्य का वो सबब बन जाती है। तो कैसे हम जान सकते हैं अपनी कुंडली के माध्यम से कि संतान हमारे लिए, क्योंकि तीसरा तो कोई ऑप्शन है ही नहीं, या तो सौभाग्य या फिर दुर्भाग्य। तो एक एक करके, क्योंकि शुक्र की प्लेसमेंट ये तय करेगी या पंचम भाव में बैठे हुए ग्रह की प्लेसमेंट ये तय करेगी कि प्रथम संतान आपके लिए कैसी होने वाली है। साथियों, यदि शुक्रदेव इस जन्म पत्रिका में, जो कि त्रिकोण के अधिपति हैं, लग्न में ही विराजमान हो जाते हैं, अत्यंत ही सुंदर जन्म पत्रिका है ये, और इस जातक को जो प्रथम संतति होगी वो इनके लिए सौभाग्यदायक होगी, इनके लिए स्वास्थ्यदायक होगी। और शुक्र अपने आप में क्या है? ऐश्वर्य, वैभव, ये भौतिक जितने भी सुख हैं, गाड़ी, मकान, विदेश यात्राएं, वो सब के सब इस स्थिति के कारण व्यक्ति को अवश्य ही मिलते हैं। तो ये श्रेष्ठतम और सौभाग्यकारक स्थिति है। साथ ही यदि शुक्रदेव इस द्वितीय भाव में विराजमान हो जाते हैं, ये भी एक अच्छी और श्रेष्ठ स्थिति है, क्योंकि ये भाव है धन, कुटुंब और वाणी का। तो ये जो संतति है ये अपनी पैतृक संपत्ति को कई गुना बढ़ाएगी। यदि एक लाख रुपए इसके पिता इनके लिए छोड़ के गए हैं तो ये उसको एक करोड़ तक ले जा सकती है। पैतृक संपत्ति को बढ़ाने का कार्य करती है, आकर्षक व्यक्तित्व की धनी होती है। और साथ ही हम इसको यदि ये कहें कि ये कुल दीपक होता है तो बिल्कुल भी गलत बात नहीं होगी। तो बहुत ही ये सौभाग्यदायक स्थिति है। आगे बढ़ते हैं साथियों, बात करते हैं तृतीय भाव की, पराक्रम भाव की। यदि तृतीय भाव में शुक्रदेव विराजमान हो जाते हैं, यहां पर वो अपने परम शत्रु गुरु की राशि में बैठ गए, इसलिए यह स्थिति एक दुर्भाग्यजनक स्थिति साबित होगी। ऐसी स्थिति में जो प्रथम संतान इस मकर लग्न के जातक को प्राप्त होगी, वो संतान ऐसी होगी जिसकी ना तो कोई कल्पनाशीलता है, ना कोई महत्वाकांक्षा है, ना कोई सपने है, ना जीवन में आगे बढ़ने की किसी भी प्रकार की साहस लेने की, वो साहस ले ही नहीं पाएगा कि हाँ पिता ने जो छोड़ दिया है बस बहुत है, उसमें गुजारा कर ले। संतोष एक स्थिति तक ठीक होता है, परंतु चूंकि जो व्यक्ति गृहस्थ जीवन में है उसके लिए भौतिक संसाधन भी उतने ही मायने रखते हैं, आप स्वयं समझदार हैं।
साथियों, यदि शुक्रदेव इस चतुर्थ भाव में विराजमान हो जाते हैं, ये भी एक अति उत्तम स्थिति है। एक गलतफहमी मैं आपकी दूर करता चलूं, कई लोगों को ये होगी कि ये अपने ही भाव से ट्वेल्थ में जाकर के बैठ गए, परंतु यहां पर ये नियम लागू नहीं होगा। जो संतति इस जातक को होगी, इस संतति के होने के बाद ही ये अपना पहला स्वयं का घर खरीदेंगे या पहला अपना वाहन, कार, गाड़ी, वो जो है वो प्रथम संतान के होने के बाद ही जरूर खरीदेंगे, या प्रथम संतान के होने के बाद में ये कोई बहुत बड़ा निवेश भूमि में अवश्य करते हैं, जो कि इनको कई गुना रिटर्न आगे चल करके देता है। तो अत्यंत उत्तम स्थिति। साथियों, यदि शुक्रदेव पंचम भाव में स्वयं के भाव में बैठे हुए हैं, जितनी इसकी प्रशंसा की जाए उतनी ही कम है। शुक्र त्रिकोण के अधिपति पंचमेश अपने ही भाव में, एक प्रकार से सुखों की बाढ़ आ जाएगी। जिस स्थिति के बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा वो सारी स्थितियां आपको मिलेगी। आकस्मिक धन का यह है तो शेयर के माध्यम से, सट्टे के माध्यम से या कहीं ऐसे स्थिति से आपको धन अवश्य मिलेगा जिसका कि आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। और ऐश्वर्य, वैभव, विदेश यात्राएं, गाड़ी, लग्जूरियस लाइफ, वो इस संतति के बाद में आपको अवश्य ही प्राप्त होती है। साथियों, आगे बढ़ते हैं और अगला जो भाव है वो त्रिक भाव है। और त्रिक भाव बिल्कुल भी ठीक नहीं होता है, बिल्कुल भी सही नहीं होता है। यदि शुक्रदेव इस छठे भाव में त्रिक भाव में विराजमान हो जाए, शुक्र तो अच्छे हैं, त्रिकोण के अधिपति भी हैं, परंतु वो गर्त में चले गए, मतलब अच्छे स्वभाव का योग्य व्यक्ति भी, मान लीजिए कि एक अच्छा स्टूडेंट है, पढ़ाई में बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करता है, परंतु वो कुछ नशेड़ियों के बीच में चला जाए या अपनी संगत बिगाड़ ले तो उसकी योग्यताओं का कुछ भी नहीं हो सकता। तो इस स्थिति में क्या होगी कि पहली संतति होने के बाद में खास तौर पर जो माता का स्वास्थ्य है वो खराब होगा और उनको स्त्रीजन्य रोग हो सकते हैं। इतना ही नहीं बल्कि उनको पेट, पाचन तंत्र, हड्डियों, लीवर, किडनी, मतलब एक मल्टीपल डिसऑर्डर जो कहें वो माता के लिए ये संतति उत्पन्न होती है। और पिता की यदि बात करें तो पिता को ये कर्ज में डुबोने वाली अवश्य ही साबित हो जाती है। साथियों, यदि शुक्रदेव सप्तम भाव में विराजमान हो जाते हैं, यहां पर यह स्थिति एक एवरेज, एक ठीक-ठाक स्थिति है। ये जो संतति है जीवन के पहले 30 वर्षों तक कुछ भी नहीं करती है, इसको अपनी जो जिम्मेदारियां हैं उसका एहसास नहीं होता, परंतु 30 के बाद में यदि कोई दशा इनको ठीक आ जाए तो ये अपने नाम से ना सही तो पिता और पुत्र यदि साथ में मिलकर के कोई कार्य करते हैं तो बिजनेस को ये कई गुना बढ़ाएंगे, क्योंकि यहां पर ये शुक्रदेव लग्न को देखने का भी कार्य कर रहे हैं और ये इनकी मित्र लग्न है।
साथियों, यदि शुक्रदेव अष्टम भाव में विराजमान हो जाए, फिर वही स्थिति हो गई कि त्रिकोण तो है परंतु वो त्रिक भाव में चले गए, गर्त में चले गए। ऐसी संतति के बाद में व्यक्ति ये जरूर सोचता है कि इतना ही मुझे मृत्यु तुल्य कष्ट, यहां पर मैं शब्द लिख रहा हूं मृत्यु तुल्य, मतलब मृत्यु के समान, जब व्यक्ति के मन में यह भाव आ जाए कि ऐसी संतति होने से तो संतानहीन होना ज्यादा बेहतर था, ऐसे दिन ये संतति आपको जरूर दिखाती है। साथियों, अगले जो स्थिति है वो बहुत ही सुंदर निर्मित हो रही है, क्योंकि त्रिकोण के अधिपति दूसरे त्रिकोण में जाकर के योग कारक स्थिति में बैठ गए हैं। ये जो स्थिति है, ऐसी स्थिति में जो संतति होती है वो आपके लिए भाग्य के रास्ते खोलने वाली होती है, भाग्य के अवसर तलाश करने वाली होती है। ये धर्म का भी है। अब ये धर्म क्या है कि जो संतति है वो अपने धर्म का पालन करेगी। एक संतति का क्या धर्म होता है? अपने माता-पिता की सेवा करना, एक आयु के बाद में जिम्मेदारी का निर्वहन करना। तो ये बहुत ही उत्तम स्थिति है और माता-पिता विदेश यात्राएं जरूर इस संतति के उत्पन्न होने के बाद में करते हैं। एक और बेहतरीन स्थिति, प्रशंसनीय स्थिति, यहां पर शुक्रदेव तुला राशि में अपने ही भाव में जाकर के बैठ गए हैं। पिता के लिए ये बहुत ही भाग्योदय कारक संतति है। पिता यदि कोई व्यवसाय कर रहे हैं तो बहुत बड़ा ऑर्डर या बहुत बड़ी किसी प्रकार की फैक्ट्री की, कारखाने की वो स्थापना करते हैं, या यदि वो सरकारी नौकरी में है तो उनको पदोन्नति के यहां पर शीघ्र अवसर मिलते हैं या रुकी हुई पदोन्नति बहुत तेजी से उनकी हो जाती है। तो मैं इसको 10 में से 10 नंबर अवश्य ही देता हूं। साथियों, यदि शुक्रदेव एकादश भाव में विराजमान हो जाए, यहां पर प्लस पॉइंट यह है कि वो अपने ही भाव को सप्तम दृष्टि से देख रहे हैं। न केवल संतान प्राप्त होगी बल्कि इस संतान की प्राप्ति के बाद में आय के नए स्रोत, यदि आप किसी एक स्रोत से कमा रहे थे तो अब मल्टीपल स्रोत से आपकी इनकम प्रारंभ हो जाएगी। यदि कोई प्रोफेशनल है, यदि पिता या माता सीए हैं, डॉक्टर हैं, किसी प्रकार की प्रैक्टिस करते हैं, तो वो प्रैक्टिस भी कई गुना प्रथम संतान के बाद में बढ़ जाती है। साथियों, यदि शुक्रदेव ट्वेल्थ हाउस में चले गए, ये फिर से एक चिंताजनक स्थिति हो गई। इस प्रथम संतति के बाद में जो कष्टों का सिलसिला प्रारंभ होता है वो ताउम्र थमने का नाम नहीं लेता। वृद्धावस्था में अपने माता-पिता का अपमान करने वाली, उन्हें प्रताड़ित करने वाली, उनको एक-एक पैसे के लिए मोहताज करने वाली ये जो स्थिति है ये साबित हो जाती है। तो साथियों, ये हमने जाना कि शुक्रदेव इस मकर लग्न की जन्म पत्रिका में प्रथम संतति कब देते हैं, कैसी देते हैं। मुझे लगता है कि आपको ये बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। अब इतना ही काफी नहीं है, कुछ और बिंदु मैं आपको यहां पर बतलाता चलूं।
कि यदि शनिदेव इस जन्म पत्रिका में विराजमान यहां पर हैं तो ये अति उत्तम स्थिति है। इस संतति के बाद में रुके हुए काम होते हैं और जो आपने पहले मेहनत कर रखी है उसका रिजल्ट प्रथम संतति के बाद में आपको अवश्य ही मिलता है। एक एक करके मैं यहां पर समझाता चलूं। यदि गुरुदेव इस जन्म पत्रिका में पंचम भाव में है, चूंकि ये यहां पर शत्रु राशि में आ गए, तो गुरु हालांकि शुभत्व वाले ग्रह हैं, परंतु ये स्थिति बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इस स्थिति में महिलाओं को गर्भपात की समस्या, और बल्कि एक दो नहीं इससे भी ज्यादा कई बार गर्भपात की स्थिति देखी गई है, और माता-पिता के सम्मान की हानि करने वाली ये जो स्थिति है ये यहां पर उत्पन्न होती है। साथ ही यदि यहां पर चंद्रमा या सूर्य विराजमान है, जो कि दोनों ही इस जन्म पत्रिका के लिए एक प्रबलतम मारक ग्रह है, इस संतति के बाद में ही सम्मान की हानि, पैसों की हानि और एक प्रकार से संतान उत्पन्न करके पछताने की स्थिति यहां पर स्पष्ट रूप से हम देखते हैं। तो साथियों, आज हमने मकर लग्न की जन्म पत्रिका में जाना कि संतान आपको कब प्राप्त होगी और वो कैसी होगी विभिन्न स्थितियों के माध्यम से। तो आप अपने कमेंट के द्वारा हम तक ये सूचना जरूर पहुंचाइएगा कि इस एपिसोड को देखने के बाद में आपको कितना लाभ मिला। मैं चुनौती आपको इसलिए दे रहा हूं कि यदि आपके संतान अभी तक नहीं है तो भी आप इसको आजमा सकते हैं, और यदि आप शादीशुदा हैं, संतान आपके पास में है, तो भी आप उन सभी स्थितियों पर चर्चा कर सकते हैं जिसकी हमने आज आपको व्याख्या करके सुनाई है।
जीवन में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं, जैसे कि शादी में देरी होना, पति पत्नी में मनमुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना, संतान का प्राप्त न हो पाना, नौकरी या धन प्राप्ति में बाधा आना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना, तो आज ही अपनी जन्म पत्रिका का संपूर्ण विश्लेषण करवाएं और पाएं समस्या से सदैव के लिए मुक्ति।
तो आइए साथियों, अब बढ़ते हैं आज के हमारे कमेंट के चरण की तरफ। और पहला ही जो कमेंट है वो अजीत अब्राहम जी ने लिख भेजा है, Guruji we want next video of Guru Vakri. तो अजीत जी, आपकी इस फरमाइश को हम शीघ्र ही पूर्ण जरूर करेंगे। अगला कमेंट जितेंद्र गोम्बे जी का है, गुरुजी पैसा तो आता है पर रुकता नहीं। जितेंद्र जी, आप शुक्ल पक्ष के प्रथम शुक्रवार से प्रारंभ करते हुए श्री सूक्त का पाठ करें तो रिद्धि भी होगी और सिद्धि भी होगी, अर्थात धन आएगा भी और वो मल्टीपल भी होगा और आपके पास में वो लंबे समय तक टिका हुआ भी रहेगा।
साथियों, अगला कमेंट अमृता राव जी का है और आपने प्रश्न पूछा है कि गुरुजी इस बार प्रदोष का व्रत कब है? देखिए, इस बार जो निकटतम प्रदोष का व्रत है वो 12 सितंबर 2023 को आ रहा है, तो ढेर सारी आपको शुभकामनाएं। तो साथियों, आज के लिए केवल इतना ही और इसी मंगल कामना के साथ में कि आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।